Welcome back. आप देख रहे हैं Siyasat Mana Hay. बात करें हम lieutenant general retired Talat Masood साहब के साथ, military scientist, military analyst. Sir, आपसे मैं ब्रेक से पहले जो सवाल का मैंने इशारा किया था कि शायद शायद टेलीविज़न पे आईएसआई के खुफिया काम और काम उनके जो, जो उनकी पहुंच है और जो बैनुल अक़वामी उनकी एजेंडा है और जो बैरून मुल्क एजेंडा है उसके ऊपर बात करना अगर मुनासिब नहीं समझा जाता तो कम अज़ कम हमारा हक़ इतना तो है कि हम पूछें कि कम अज़ कम काबू में तो है सिचुएशन। तलत साहब, हक्कानी नेटवर्क से हमारी आज भी दोस्ती है, दोस्ती रहे या हम डरते हैं या हम सोचते हैं कि वो हमारे मफाद में है अफ़गानिस्तान के अंदर। टेररिस्ट को हैंडल करते हुए इस जंग को अगर if the enemy is within और अगर ये कराची में रह रहे हैं, चलें कहते हैं कि हमारे फोर्सेस में नहीं थे, लेकिन अगर कराची में रह रहे थे, प्लान कर रहे थे और इतने ट्रेंड थे, तो सर क्या हमारी इंटेलिजेंस के काबू में है ये मसला, ये वॉर, ये टेररिज्म या ये मिलिटेंट्स क्या हमारे कंट्रोल में हैं?
मेरे ख़्याल में कुछ मिलिटेंट्स तो कंट्रोल में हैं, कुछ नहीं हैं और कुछ तो मेरे ख़्याल में बिल्कुल ही नहीं हैं। तो, तो ये मुख्तलिफ़ कैटेगरीज़ हैं जो I mean हमें बाहर से नज़र आता है और जिस किस्म के वाक़यात हो रहे हैं अगर उसको एनालाइज़ किया जाए तो इससे तो यही तासुर होता है। इसमें कोई शक नहीं कि शायद कोशिश तो बड़ी है कि सब कंट्रोल में हों, लेकिन आपको पता है इस जैसे कहा जाता है कि आप मॉन्स्टर को पालें उसके बाद फिर उसको संभालना बड़ा मुश्किल होता है। जो हमने पॉलिसीज़ अख्तियार की हैं बरसों से उसका ये नतीजा असल में हम भुगत रहे हैं। और किसी और जैसे आपने सवालात उठाए, ये सवालात अब सब उठा रहे हैं। असल में बात ये हुई है कि जो इस वक्त हमें जमहूरी जो इदारे हैं उनको मज़बूत करना हमारे मुल्क की दफ़ा को मज़बूत करने की की तरह है। इसलिए कि जब तक आप जैसे आप कह रहे थे कि अकाउंटेबिलिटी नहीं होगी, ऐसी पॉलिसीज़ नहीं होंगी जिसमें तमाम जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं वो इन्वॉल्व हों और ओवरसाइट हो, जैसे कि तमाम जमहूरी ममालिक में होती है। लेकिन चूँकि हमारे पास हमेशा से यही एक रिवायत रही है और वो चली आ रही है, हालांकि सिविलियन हुकूमत भी आ गई कि जो दिफाई पॉलिसी है, जो ख़ारजा पॉलिसी है, जो इंटेलिजेंस चीज़ें हैं, ये तमाम सिर्फ एक किस्म का बिल्कुल ही वो हमारी फ़ौज और इंटेलिजेंस इदारे बनाते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि अब वक्त आ गया है कि जो हमारी दिफा और फ़ॉरेन पॉलिसी है इसमें हमारा बहुत बड़ा इनपुट जो है वो सिविलियंस से होना चाहिए। और ये इसमें कोई शक नहीं कि फ़ौज और दूसरे एजेंसीज़ वगैरह अपना बेशक इनपुट दें, लेकिन ज़िम्मेदारी और बनाना पॉलिसीज़ का और उसको इम्प्लीमेंट करना ये सिविलियन हुकूमत की ज़िम्मेदारी होनी चाहिए और ये ज़िम्मेदारी इस वक्त उनको संभालनी चाहिए। और अगर नहीं संभालेंगे तो आप देखेंगे कि जिस किस्म के हालात पाकिस्तान में हैं ये और ख़राब होते जाएंगे। इसलिए कि आप और वो ज़माना नहीं है कि आप कोई भी पॉलिसी अख्तियार करें और उसका कोई ज़िम्मेदार ना हो। और जब तक आप एक फ़ैसला साजी का एक स्ट्रक्चर्ड सिस्टम ना हो और ऑर्गेनाइजेशन या स्ट्रक्चर ना हो तो आप देखेंगे कि फ़ैसला साजी भी कभी ठीक नहीं हो सकती। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि जैसे आपका सवाल था कि ओवरसाइट भी ज़रूरी है, पॉलिसीज़ बनाने में इनपुट ज़रूर आप इन तमाम इदारों का लें, लेकिन असल ज़िम्मेदारी जो है और फाइनल जो पॉलिसी बने वो सियासी जमातें और सियासी कायदीन बनाएं और उसकी ज़िम्मेदारी वो लें। और अगर वो ज़िम्मेदारी नहीं, जी।
जनरल साहब,
जी।
सॉरी आपकी बात काटी सर, आपने फॉरेन पॉलिसी का और सिक्योरिटी पॉलिसी का ये सब का जिक्र किया सर।
नहीं नहीं।
एक और चीज़ है जो कि ज़्यादा अहम है मेरी नज़र में, वो एजुकेशन पॉलिसी और प्रोपेगेंडा और नैरेटिव है। और उसका मैं हवाला आपको इस तरह दूंगा कि हमारी फ़ौज के कंट्रोल में बहुत सारी चीज़ें रही है। एक अस्करी ब्रांड ऑफ एजुकेशन रही है जिसके अंदर हम सारी जंगें जो हैं वो गयूर जिहादियों की तरह लड़ते हैं और उसके बाद हमारी फ़तह हम कभी हारते नहीं हैं और हमारी तारीख़ जो है वो भी फ़र्क कर दी गई है, हिस्ट्री हमारी मर्डर हो चुकी है। ये मैं नहीं कह रहा फ़ौज ने की है, लेकिन हमारी इस्टेब्लिशमेंट, प्रो इस्टेब्लिशमेंट आइडियोलॉजी ने तो की है। हिस्ट्री के अंदर हम जो हैं वो हमेशा से विक्टिम हैं। हुमा यूसुफ साहिबा लिखती हैं कि हम we are victimhood complex है हमें, कि हम कहते हैं हम बेचारे हैं। रहमान मलिक साहब अंग्रेज़ी में बोलते हैं टीवी पे आके जानबूझ के इंटरनेशनल ऑडियंसेस के लिए कि please treat us as victims. Sir मेरे पास एक ईमेल आया था हिलरी क्लिंटन साहिबा के विजिट के बाद, मैंने कल शो किया था, मेरे पास आ, कल पिछले हफ्ते शो किया था, मेरे पास एक ईमेल आया था सर, और ये साहब जो ईमेल करते हैं ये एक एवरेज पाकिस्तानी नहीं है, इन्होंने इंग्लिश फॉन्ट यूज़ करते हुए उर्दू लिखी, इनके पास इंटरनेट का एक्सेस था, ये रात में केबल टेलीविज़न देख रहे थे, यानी कि इनके पास ये लग्जरी थी कि रात में वो सो सकते हैं इसके बाद या देख सकते हैं, या इनको केबल का एक्सेस है, और ये करंट अफेयर्स शो देख रहे थे live on current affairs television. Above average हैं ये। इनका ख्याल था कि हिलरी क्लिंटन नकली आई है पाकिस्तान, सबकी प्लास्टिक सर्जरी हुई है, सबके मुतबादिल बनाए हुए हैं, जनाब अवाम को इंडिया के नाम पर बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, एटम बॉम्ब होता तो डर किस बात का, मसला यह है कि एटम बॉम्ब ही नहीं। तलत साहब, ये नैरेटिव भी तो किसी की गलती है कि अगर ये अवाम अगर ये सोच रही है, या फिर अगर अवाम सैलाब आता है और अवाम के अंदर एक मैंडेट होता है, एक प्रेस एजेंसी पाकिस्तान की रिपोर्ट करती है कि ये सैलाब अमेरिका की वजह से है, अमेरिका के पास एक टेक्नोलॉजी है जिसके तहत उन्होंने बादलों को छेड़ दिया है, जिसके बाद पानी जो है वो बढ़ गया है, तो उन्होंने जानबूझ के हमारे पर तबाही लाई है। ये पाकिस्तान अगर आज ये सोच रहा है तो ये भी हमारे जो 500 अरब 600 अरब फ़ौज पे खर्च होते हैं या एक प्रोपेगेंडा नैरेटिव पे खर्च होते हैं, ये भी शायद उसकी वजह है।
जी, ये आपने अच्छे सवाल उठाए हैं। देखिए, इसमें कोई शक ही नहीं है कि मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में एक किस्म से वॉर फुटिंग के ऊपर तालीम पर ज़ोर देना चाहिए, इसलिए कि ये कैसे मुमकिन है कि पाकिस्तान कभी तरक्की भी कर सकता है अगर उसके 50 फ़ीसद से ज़्यादा लोग जो हैं वो तालीम याफ्ता नहीं हैं, और जो हमारी तरजीहात हैं वो इतनी गलत हैं और जिसे अंग्रेज़ी में कहते हैं स्क्यूड हैं। तो इससे तो मुझे और मेरे ख़्याल में पूरे पाकिस्तान को इत्तेफाक होगा जो आप बातें कह रहे हैं। असल में मुश्किल ये हो गई है कि जो आप नैरेटिव की भी बात कर रहे हैं ये भी बिल्कुल ठीक है कि हमें हमें नैरेटिव अब दूसरा होना चाहिए, इसलिए कि बिल्कुल ज़माना जो है पूरी बड़ी तेज़ी से तब्दील हो चुका है और हम हमारा नैरेटिव जो है वो पुराना ही रह गया। हमारी सोच में भी तब्दीली नहीं आई है, हमारा माइंडसेट भी चेंज नहीं हुआ। इससे मैं आपको इससे पूरी तौर से इत्तेफाक करता हूँ। मसलन ये कि देखिए जितनी भी पॉलिसीज़ बननी चाहिए वो ज़्यादा आवाम की बेहतरी के लिए बननी चाहिए। ये तो नहीं है कि आप एक पॉलिसी बनाते हैं और उसको कहते हैं कि उसका जो ज़ाविया है या प्रिज्म है वो इंडिया फोकस्ड हो या अफ़गानिस्तान फोकस्ड हो या अमेरिका फोकस्ड हो। और ये भी कोई पॉलिसी नहीं है कि आप अमेरिका से या किसी और मुल्क से नफ़रत करें या हेट करें। आप बेशक उससे सख्त इख्तिलाफ़ कर सकते हैं, लेकिन एक पॉलिसी अगर आप बनाएं कि उससे नफ़रत की जाए तो वो तो कोई उससे आपके मुल्क को फ़ायदा तो नहीं होगा, बल्कि सख्त नुकसान होगा। हमारी तो कोशिश ऐसी होनी चाहिए कि बजाय तनहा होने के हमें ऐसी पॉलिसीज़ बनानी चाहिए ताकि दुनिया हमें एक्सेप्ट करे। इस वक्त हमारा इमेज इस वजह से ख़राब है कि जो हमारी हकीकत है वो ख़राब है, जो हमारी पॉलिसीज़ हैं वो कामयाब नहीं हुई हैं और बिल्कुल फेल हुई हैं। इसलिए हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि जल्द अज़ जल्द अपनी पॉलिसीज़ पर रिव्यू किया जाए और ऐसी पॉलिसीज़ अख्तियार की जाएँ जिससे कि वाकई में मुल्क जो है तरक्की की तरफ आगे बढ़े, बजाय इसके कि और जो है जिसे कहते हैं ब्लैक होल में न चला जाए।
सही। जनरल साहब एक ब्रेक लेंगे सर, क़ता कलामी की एक बार फिर माजरत। ब्रेक से जाएंगे तो मेरे पास दो तीन आर्टिकल हैं, दो आपके हैं, एक न्यूयॉर्क टाइम्स का है और एक सना के लिए आपने लिखा है, एक हुमा यूसुफ साहिबा ने लिखा है, एक मोहम्मद आमिर राना साहब साहब ने लिखा है और एक सैयद तलत हुसैन साहब ने लिखा है। सारे डॉन में छपे थे और आपका आर्टिकल न्यूयॉर्क टाइम्स में छपा था। इस पर बात करेंगे आफ्टर ब्रेक।